सेल्स कैसे हैं आप सब? I hope सब बहुत अच्छे होंगे, सबकी पढ़ाई भी और लाइफ भी I hope so काफी अमेजिंग चल रही होगी। मैं हूं आपकी अपनी Khushboo ma'am, biology master teacher at Vedantu. और आज के इस सेशन में कि जैसे आपको दिख रहा है कि क्या आपको स्कूल स्टॉप कर सकता है, रोक सकता है आपके बोर्ड्स के एग्जाम को देने के लिए या फिर आपको एडमिट कार्ड इशू करवाने के लिए, तो लेट मी टेल यू, आप अपने स्कूल को हल्के में बिल्कुल भी मत लीजिएगा। School can definitely stop you from writing your boards का एग्जाम। वो आपके एडमिट कार्ड को आपको देने से मना कर सकते हैं और इस चीज के लिए उनके पास दो रीजंस रहेंगे। बस वो दो रीजंस बहुत ध्यान से सुनना, कहीं ना कहीं आपकी आंखें खुल जाएंगी अगर आप दादागिरी दिखा रहे होगे स्कूल में कि क्या स्कूल हमें रोक सकता है। कोई माई का लाल पैदा नहीं हुआ जो हमें स्कूल में रोक नहीं सकता है बोर्ड्स के एग्जाम में बैठने से। तो लेट मी टेल यू, ऐसा डेफिनेटली पॉसिबल है। ध्यान से सुनना क्यों पॉसिबल है। देखो भैया, सबसे पहली चीज, अभी थोड़े दिन पहले ही मैंने आपको एक सेशन बताया था जहां पे मैंने लिखा था कि क्या आप लोगों की स्कूल अटेंडेंस 75% स्कूल अटेंडेंस मैंडेटरी है आपके बोर्ड्स के एग्जाम के लिए। तो यस डेफिनेटली सबसे पहला रीजन आप लोगों का वही हो जाता है। सबसे वेरी फर्स्ट रीजन स्कूल के अंदर आपकी अटेंडेंस। अगर आप लोग स्कूल नहीं जाते हो तो आप लोगों को प्लान करना पड़ेगा, क्योंकि अनटिल एंड अनलेस आपके स्कूल की अटेंडेंस 75% नहीं होगी या 75% से ज़्यादा नहीं होगी, तब तक स्कूल आपको एडमिट कार्ड नहीं इशू कर सकता, क्योंकि यही पूरी 75% जो अटेंडेंस है आपके बोर्ड्स के एग्जाम में जाती है, बोर्ड्स कम्युनिटी को जाती है, तभी वो आपके डिटेल्स के अकॉर्डिंग एडमिट कार्ड इशू करते हैं। और इन केस अगर आपको कोई मेडिकल इशू है कि मतलब आपका बहुत ज़्यादा लंबे टाइम से कोई मेडिकल प्रॉब्लम चल रही है, तो आपको एक प्रॉपर मेडिकल सर्टिफिकेट सबमिट करना पड़ेगा इन केस अगर आप स्कूल नहीं जाते हो या फिर आपकी 75% अटेंडेंस नहीं होती है। तो ये बात ध्यान में रखना, दिमाग में रखना कि अगर आप स्कूल नहीं जाते हो ये सोच करके कि स्कूल में पढ़ाई नहीं होती है, कुछ भी नहीं करना है हमें स्कूल में जा करके, तो आप गलत हो, क्योंकि अनटिल एंड अनलेस आपकी 75 टू 80% अटेंडेंस नहीं होगी, बोर्ड्स में आपको पेपर देने के लिए अलाउ नहीं किया जाएगा, क्योंकि ये सारी डिटेल्स एडमिट कार्ड आने से पहले बोर्ड्स तक पहुंच जाती हैं स्कूल के थ्रू, ताकि उस सारी इंफॉर्मेशन को वो प्रॉपरली एनालाइज करके आपके बोर्ड्स के लिए एडमिट कार्ड रिलीज कर सके। तो सबसे पहला रीजन तो भाई यही हो गया, आप खुद देख सकते हो। एंड नेक्स्ट रीजन हो गया कि आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जो कहते होंगे अपन ही भगवान है भाई, हम ही सब कुछ हैं। और बहुत सारे आपके ऐसे बच्चे होते हैं जो इनडिसिप्लिनरी एक्टिविटीज में, जो आपके डिसिप्लिन्ड एक्टिविटीज होती हैं उसमें ना इन्वॉल्व होकर के इसे गुंडागर्दी में, लड़ाई वड़ाई में इन्वॉल्व हो जाते हैं, इनडिसिप्लिन्ड एटीट्यूड में इन्वॉल्व हो जाते हैं स्कूल के अंदर। मैम से बदतमीजी करना या स्कूल के आउटसाइड कुछ झगड़ा वगड़ा करना यूजुअली बच्चे करते हैं, नो डाउट। आपके अंदर एडोलसेंट वाली एज है, आप लोगों से ये गलतियां हो सकती हैं। तो ये गलतियां जो है ना, एक्चुअली आप जो डिसिप्लिनरी डिसिप्लिनरी एक्ट्स नहीं दिखा रहे हो अपने स्कूल के लिए, डिसिप्लिन्ड बिहेवियर नहीं दिखा रहे हो, तो school can definitely stop you. वो आपका एडमिट कार्ड इशू नहीं करेगा और उन्हीं के पास अथॉरिटी होती है क्योंकि वही आप लोगों की सारी रिपोर्ट्स बोर्ड्स तक भेजते हैं। और उस रिपोर्ट पे अगर कोई नेगेटिव रिमार्क चला गया आपसे रिलेटेड कि आपने कोई इनडिसिप्लिन्ड बिहेवियर शो किया है स्कूल के अंदर या फिर आपने कुछ गड़बड़ करी है जो आपकी गलती है, माफी लायक नहीं है, तो हाँ definitely board can stop you and school can stop you from writing your school का एग्जाम या फिर बोर्ड का एग्जाम। तो अब भाई ये दिमाग में आप जरूर याद रखना, पहली चीज कि 75% अटेंडेंस मैंडेटरी है, आपको वो कंप्लीट करनी ही पड़ेगी। नहीं कंप्लीट कर पा रहे हो, जेन्युइन कोई मेडिकल इशू है, तो आपको medical certificate proper with proof के साथ लगाना पड़ेगा। और इन केस अगर आप इनडिसिप्लिन्ड एक्ट में इन्वॉल्व हो, इंडल्ज हो, तो आपको वो वहीं पे ही स्टॉप करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपके अगेंस्ट में एक्शन हुआ स्कूल की तरफ से तो बोर्ड्स आपके एडमिट कार्ड को इशू नहीं करेगा। तो अब ये दोनों चीजें दिमाग में बहुत अच्छे से बैठा लेना। एंड आप लोगों के मिड टर्म्स थोड़े ही दिन में स्टार्ट होने वाले होंगे, मैक्स टू मैक्स 15 डेज बचे होंगे आप लोगों के। तो लेट मी टेल यू, आप सब लोगों के लिए हम लेकर के आए हैं फ्री मिड टर्म की टेस्ट सीरीज। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है ये मिड टर्म की टेस्ट सीरीज, बस आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। सेशन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को विजिट करना पड़ेगा। इस तरीके से अगर मैं आपको दिखाऊं, है ना, जस्ट अ सेकेंड, अगर आप अपने यूट्यूब पे जाएंगे तो जो मेरा सेशन चल रहा होगा, ठीक है, क्लास 9th एंड 10th पे जो भी आपका सेशन चल रहा होगा, जैसे कि यही वाला सेशन अगर मैं बोल दूं तो इसी सेशन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर मेरा जो ये सेशन जाएगा उसके ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक अवेलेबल होगा क्लास 10 मिड टर्म की फ्री रिसोर्सेज। इस लिंक पे बस आपको क्लिक करना है। क्लिक करके आपको रजिस्टर करना पड़ेगा। कैसे? फोन नंबर ऐड करना, ओटीपी आएगा, रजिस्टर कर देना और ये पीडीएफ ओपन होकर के आ जाएगी। इसी पीडीएफ को आपको स्क्रॉल करना है और नीचे आपको एक लिंक दिख जाएगा, इस लिंक पे क्लिक करना और आपके सारे फ्री मिड टर्म के टेस्ट सीरीज आपको अवेलेबल हो जाएंगी, बस एक मिड टर्म की टेस्ट सीरीज ऑप्शन को क्लिक करके। यहाँ पे आपके पास हर एक सब्जेक्ट के 5 मॉक टेस्ट पेपर अवेलेबल हैं जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, कुछ भी पैसे का पेमेंट आपको यहाँ नहीं करना। And let me tell you, in questions के साथ साथ आपको इनकी आंसर कीज भी अवेलेबल है डिटेल में। तो मेक श्योर जरूर करना कि आप ये मिड टर्म टेस्ट सीरीज को डाउनलोड करना ना भूलें। आप लोगों के मिड टर्म के लिए तो भाई ये सोने पे सुहागा, अ, एक मौका है, ठीक है। तो अब बस जाते जाते आपको कुछ नहीं करना, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि इन केस आपसे कोई भी अपडेट मिस आउट ना हो जाए। और अगर आपको मुझे पर्सनली रीच आउट करना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे रीच आउट कर सकते हैं, खुशबू अंडरस्कोर भाटिया मेरा इंस्टाग्राम का अकाउंट है। तो अब हम फिर मिलेंगे चलते चलते ऐसे ही नेक्स्ट अमेजिंग सेशन में। तो bye guys and take care.